Hi guys, welcome to BE BANKER। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर की क्लास में। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब। इस वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों और व्हाट्सएप ग्रुप्स में आप कर सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और ट्विटर पर फॉलो डेली अपडेट्स के लिए। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, Who has created a new world record for maximum success in ODI innings in June 2019? जून 2019 में वनडे पारी में अधिकतम छक्के लगाने का नया विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो ये बनाया है इयॉन मोर्गन ने। इंग्लैंड के कप्तान इयॉन मॉर्गन ने एक दिवसीय पारी में अधिकतम छक्के लगाने का नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है। उन्होंने ओल्ड ट्रैफर्ड में अपने विश्व कप टाइप में पाकिस्तान अफगानिस्तान के खिलाफ खेली गई 148 आक्रामक में 71 गेंदों में 17 छक्के जड़ दिए। पिछले रिकॉर्ड 16 छक्कों का क्रिस गेल का था, रोहित शर्मा का था और एबी डिविलियर्स द्वारा संयुक्त रूप से रखा गया था। मतलब जो लास्ट रिकॉर्ड था that was of 16 sixes in a match, मतलब सोलह सोलह छक्के एक मैच में, बट इसको तोड़ते हुए इन्होंने लगाए हैं 17 छक्के। और पिछला जो रिकॉर्ड था वो संयुक्त रूप से क्रिस गेल, रोहित शर्मा और एबी डिविलियर्स द्वारा था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। Where is a 3-day national yoga Olympiad of school children organized by National Council of Education and Research and Training NCERT, uh, NCERT द्वारा being held in June 2019? राष्ट्रीय जून 2019 में राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद द्वारा आयोजित स्कूल बच्चों का 3 दिवसीय राष्ट्रीय योग ओलंपियाड कहाँ आयोजित किया गया? तो ये किया गया नई दिल्ली में। एनसीईआरटी द्वारा आयोजित स्कूली बच्चों का 3 दिवसीय राष्ट्रीय योग ओलंपियाड नई दिल्ली के चाचा नेहरू भवन में आयोजित किया गया। यह राष्ट्रीय योग ओलंपियाड का चौथा संस्करण है। इसे वर्ष 2016 में शुरू किया गया था। ओलंपियाड जीवन जीने के वैज्ञानिक और समग्र तरीके के बारे में जागरूकता पैदा करता है। चलिए बढ़ते हैं आगे। Where did a 2-day international workshop on issues related to piracy begin in June 2019? Piracy से जुड़े मुद्दों पर 2 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला जून 2019 में कहाँ शुरू हुई? तो ये कार्यशाला जो है नई दिल्ली में शुरू हुई। 19 जून 2019 को नई दिल्ली में समुद्री डकैत बेसिकली पायरेसी से संबंधित मुद्दों पर 2 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला शुरू हुई। प्रतिभागियों को पायरेसी और सशस्त्र पायरेसी जैसे अंतर्राष्ट्रीय कानूनों, अभियोजनों की प्रक्रिया, फॉरेंसिक और उभरते खतरों से संबंधित मुद्दों पर प्रशिक्षित किया जा रहा है। यह भारतीय तटरक्षक बल द्वारा सहयोग के साथ आयोजित किया जा रहा है। एशिया में पायरेसी के खिलाफ संयोजन और क्षेत्रीय सहयोग का समझौता रिकैप एशिया में इसको प्रोटेक्शन के लिए सरकार और सरकारी समझौते को बढ़ावा देने के लिए इसका आयोजन किया गया। तो गाइज पायरेसी बेसिकली यहाँ पे आपको एक टाइपो दिख रहा होगा, तो वो बेसिकली पायरेसी को डिनोट करता है। बेसिकली वो पायरेट्स और पायरेसी से शायद एक्सचेंज हो गया है, तो खैर टाइपो के लिए सॉरी। और पायरेसी इसका आंसर है पायरेसी, ठीक है। पायरेसी के लिए दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय जो सेमिनार है वो दिल्ली में आयोजित हुआ रिसेंटली। चलिए बढ़ते हैं। External affairs minister S Jaishankar met dash Russian deputy prime minister in New Delhi in June 2019। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने जून 2019 में नई दिल्ली में रूसी उप प्रधानमंत्री डैश से मुलाकात की। तो इनका नाम है यूरी त्रुतनेव। विदेश मंत्री आठ एस जयशंकर ने 19 जून 2019 को नई दिल्ली में और रूस के उप प्रधानमंत्री यूरी ट्रुटनेव से मुलाकात की। उन्होंने दोनों देशों के बीच के संबंधों को मजबूत करने के तरीकों पर चर्चा की। पूर्व आर, पूर्वी आर्थिक मंच के लिए पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा व्लादिवोस्तोक की यात्रा सहित भारत रूस संबंधों में विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की गई थी। तो बेसिकली विदेश मंत्री हमारे इस क्वेश्चन से आपको क्या पता चलता है? नंबर वन, हमारे विदेश मंत्री कौन हैं अभी रिसेंटली? एस जयशंकर जयशंकर हैं, नए कैबिनेट सत्रहवीं लोकसभा इलेक्शन के बाद। एस जयशंकर जो हैं हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, विदेश मंत्री हैं। उन्होंने रिसेंटली किसके साथ मुलाकात की? तो रूस के उपराष्ट्रपति यूरी तुतनेव के साथ मुलाकात की उन्होंने। इसके पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी रूस की यात्रा भारत और रूस के संबंधों को अच्छे करने के लिए कर चुके हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। When is World Refugee Day observed every year? विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हर साल 20 जून को मनाया जाता है। विश्व शरणार्थी दिवस हर साल 20 जून को मनाया जाता है। यह शरणार्थियों की कहानियों और योगदान का जश्न मनाता है। इस वर्ष का विषय है steps with refugee, take step on the World Refugee Day. संयुक्त राष्ट्र के उच्चायुक्त के शरणार्थियों के कार्यालय द्वारा जारी किए गए नवीनतम वार्षिक अध्ययन के अनुसार 2018 के अंत में सत्तर सत्तर दशमलव आठ मिलियन बच्चों, महिलाओं और पुरुषों को जबरन विस्थापित किया गया था। तब यहाँ पे समझने वाली बात है रेफ्यूजी कौन होते हैं। रेफ्यूजी एक बहुत बड़ा टर्म है। आ, कई बार लोगों को जानबूझ करके एक जगह से उठा करके दूसरे जगह विस्थापित कर दिया जाता है उनसे मजदूरी वगैरह कराने के लिए, चीप लेबर्स के लिए काम कराने के लिए, उनको भी रेफ्यूजीज बोलते हैं। कई बार क्या होता है कि किसी एक सर्टेन एरिया में सूखा पड़ता है या बहुत बारिश होती है जिसकी वजह से लाइफ जो है बहुत डिफिकल्ट हो जाती है, तो वहां से लोग उठ करके माइग्रेट कर जाते हैं दूसरी जगह पे। तो उस जिस नई जगह पे वो जाते हैं वहां पे भी उनको रिफ्यूजीज के नाम से ही इंट्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। तो रिफ्यूजी अपने आप में बहुत बड़ा टर्म है और काफ़ी ज़्यादा रिफ्यूजीज हो गए हैं अभी हमारे पूरे वर्ल्ड में। तो उसी को बेसिकली उनके प्रति और उनको ना समाज के लोग अच्छी नज़र से नहीं देखते। तो that is why ये वर्ल्ड रेफ्यूजी डे यूएन द्वारा हर साल मनाया जाता है ताकि रेफ्यूजीज को एक ढंग का सम्मान मिले और उनकी भी केयर हो, आफ्टर ऑल वो भी इंसान हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। Where has Ministry of Health and Family Welfare formally approved rupees 3120 crore for Cancer Institute at Government Medical College in June 2019? June 2019 में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने सरकारी मेडिकल कॉलेज में रुपीस 3120 करोड़ कैंसर संस्थान को औपचारिक रूप से देने के लिए मंजूरी दे दी है। तो ये जो मेडिकल कॉलेज है ये होगा जम्मू में। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने सरकारी मेडिकल कॉलेज जम्मू में रुपीज 3220 करोड़ रुपए कैंसर संस्थान को देने के लिए मंजूरी दे दी है। जेएमसी जम्मू में सुविधा की स्थापना के साथ साथ रोगियों को अब विशेष उपचार और सुविधाओं के लिए राज्य से बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इससे पहले शेरगन में Sher Kashmir institute of medical sciences के लिए एक राज्य कैंसर संस्थान को भी मंजूरी दे दी गई थी। तो बेसिकली जम्मू में काफ़ी अच्छे से ढंग से डेवलपमेंट हो रहा है, लोगों की लाइफ वहाँ पे सुगम बनाने का प्रयास किए जा रहे हैं, गवर्नमेंट अपने हर तरफ से हर कोशिश कर रही है और उसी का एक कदम है कि बेसिकली कैंसर इंस्टीट्यूट को रिसर्च के लिए इतने पैसे मतलब अपॉइंट कर दिए गए हैं, इतने पैसे दे दिए गए हैं। उसके अलावा ये जैसे ये शेरगन में Sher Kashmir institute of medical sciences भी इसके पहले इसको बनने की भी मंजूरी मिल गई है। इससे लोगों के वहाँ का जीवन जो है काफ़ी सुगम हो जाएगा, नहीं तो इसके पहले लोगों को उच्च स्तरीय इलाज कराने के लिए बाहर जाने की ज़रूरत पड़ती थी, जो कि काफ़ी डिफिकल्ट होता था। चलिए बढ़ते हैं आगे। According to the Asian Development Bank ADB, Which country has emerged as the fastest growing economy among the 45 countries of Asia Pacific region in financial year 2018 and 19? एशियाई विश्व बैंक एडीबी के अनुसार कौन सा देश वित्त वर्ष 2018-19 में एशिया पैसिफिक क्षेत्र के 45 देशों में से सबसे तेजी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था के रूप में उभरा है? तो ये है हमारा पर, हमारा पड़ोसी देश बांग्लादेश। एशियाई विकास बैंक एडीबी के अनुसार बांग्लादेश एशिया पैसिफिक क्षेत्र के 45 देशों में सबसे तेजी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है। वित्त अर्थव्यवस्था बन के उभरा है। वित्तीय वर्ष 2018-19 में बांग्लादेश ने 7.9% की वृद्धि दर प्राप्त की, जो कि 1974 के बाद इसकी सबसे तेज वाली वृद्धि दर है। मतलब लास्ट जो 1974 में इसकी अच्छी खासी ग्रोथ हुई थी, उसके बाद से काफ़ी स्टैग्नेंट था ग्रोथ इसका। अब 2018-19 जो फाइनेंशियल ईयर बीता उसमें इसकी ग्रोथ जो है वो 7.9% तक देखी गई है।
उच्च सार्वजनिक क्षेत्र के निवेश, मजबूत खपत की मांग बांग्लादेश के उच्च विकास प्रदर्शन के प्रमुख कारकों में से एक हैं। एडीबी ने अपने सदस्यों और भागीदारों को सामाजिक और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए ऋण, तकनीकी सहायता, अनुदान और इक्विटी निवेश प्रदान करने की सहायता करता है। एडीबी 68 सदस्यों से बना है, जिसमें 49 एशिया और प्रशांत क्षेत्र के सदस्य हैं। मतलब ये सदस्य मतलब कंट्रीज हैं, ठीक है। तो ये कंट्रीज जो टोटल 68 कंट्रीज है, जिनमें से 49 एशिया और प्रशांत महासागर वाले क्षेत्र के छोटे छोटे जो द्वीप हैं वो भी तो कंट्रीज ही हैं, वो उनके वो भी इसके मेंबर्स है। ये है एशियन डेवलपमेंट बैंक। चलिए बढ़ते हैं आगे। Which of the following has become the first state in Australia to enact euthanasia laws? निम्नलिखित में से कौन सा ऑस्ट्रेलिया में इच्छा मृत्यु कानून लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो ये राज्य बन गया है विक्टोरिया। इच्छा मृत्यु कानून लागू करने वाला विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया का पहला राज्य बन गया है। अब असहनीय दर्द से पीड़ित बीमारी बीमार रोगियों को कानूनी तौर पर घातक दवाओं के लिए अपने चिकित्सक अपने जीवन चिकित्सा से अपने जीवन को समाप्त करने के लिए कहने की अनुमति देता है। राज्य एक ऐतिहासिक कानून 19 जून 2019 से प्रभावी है। क्वींसलैंड और पश्चिम ऑस्ट्रेलिया अब कानून बनाने पर विचार अब कर रहे हैं। इच्छा मृत्यु दर्द और पीड़ा को दूर करने के लिए जानबूझकर जीवन समाप्त करने का एक प्रैक्टिस है, मतलब एक अभ्यास है। तो बेसिकली अब इसको लीगलाइज कर दिया गया है, यूथेनेशिया जिसको कहते हैं या इंग्लिश में और इच्छा मृत्यु कहते हैं हिंदी में। ये एक टर्म यूज होता है जो मेडिकल साइंस में और पॉलिटिकल साइंस में काफ़ी ज़्यादा यूज होता है, क्योंकि ऑब्वियसली मेडिकल से इसका रिलेशन है और पॉलिटिक्स से मतलब लॉज से इसका रिलेशन है। तो यूथेनेशिया या इच्छा मृत्यु बेसिकली एक तरह एक सिचुएशन है जहाँ पे एक पेशेंट जो है वो बहुत बुरी तरीके से किसी बीमारी से लड़ रहा है या जूझ रहा है, जब उसको मतलब वो बस बस दवाइयों के ऊपर जिंदा है, उसका एक्चुअल में उसका बॉडी उसका साथ नहीं दे रहा है या वो बहुत भयानक पीड़ा से जो है वो गुजर रहा है, इन दैट केस वो अगर चाहे तो इच्छा मृत्यु की मांग कर सकता है या कर सकती है। और ये लीगलाइज्ड नहीं है कंट्री बहुत सारे कंट्रीज में, बट अब जो है विक्टोरिया ने इसे लीगलाइज कर दिया है और इसके बाद क्वींसलैंड और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया इस पे इसको लीगलाइज करने का के बारे में सोच रहा है, ठीक है। तो देखने वाली बात होगी कि इसके आगे इसका क्या डिसीजन होता है। चलिए बढ़ते हैं आगे। Justice R S Chauhan has been appointed as the chief justice of which high court in June 2019? न्यायमूर्ति आर एस चौहान को जून 2019 में किस उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? तो इनको नियुक्त किया गया है तेलंगाना के न्यायाधीश के रूप में। सरकार ने न्यायमूर्ति आर एस चौहान को तेलंगाना के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और हिमाचल प्रदेश प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में न्यायमूर्ति वी सुब्रमण्यम को नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। मतलब दो यहाँ पे हैं, एक आर एस चौहान और एक वी सुब्रमण्यम, एक बने हैं तेलंगाना के और एक बने हैं हिमाचल प्रदेश के। सात जून को सरकार ने मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में न्यायमूर्ति रविशंकर झा की नियुक्ति को अधिसूचित कर दिया था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। Who have was appointed as India's representative the Council of International Civil Aviation Organisation ICAO and UN body in June 2019? June 2019 में संयुक्त राष्ट्र निकाय की अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन ICAO की परिषद में भारत के प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्ति हुई है शेफाली जुनेजा की। वरिष्ठ नौकरशाह शेफाली जुनेजा को संयुक्त राष्ट्र की संस्था Council of International Civil Aviation Organisation ICAO में भारत के प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है। उन्हें तीन साल की अवधि के लिए ICAO मॉन्ट्रियल कनाडा में भारत के प्रतिनिधि पद पर नियुक्त किया गया है। वह वरिष्ठ IAS एंकर आलोक शेखर का स्थान लेंगी, जिन्होंने अक्टूबर 2015 में इस पद के लिए नामित किया था। मतलब 2015 से लेकर अभी तक वो थे, कौन थे? आलोक शेखर जी थे, और अब जो है 2019 से अगले तीन साल के लिए होंगी शेफाली जुनेजा। ठीक है। So yes guys, that's it for today. Now it's time for question of the day, जहां मैं पूछती हूँ हर रोज आपसे एक सवाल और आपको लिखना होता है कमेंट सेक्शन में उसका जवाब। तो आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, what is the name of the lander meant for India second lunar mission Chandrayaan two? Bharat के दूसरे चंद्र अभियान के चंद्रयान टू के लिए लैंडर जो या यूज किया गया है उसका नाम क्या है? विक्रम, शौर्य, सूर्य या विराट? इन चारों में से कोई एक डेफिनेटली आंसर है। जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, आपको आंसर आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है तो कल के वीडियो देख करके आंसर पता कर लीजिए। कल की वीडियो अगर आप देखेंगे तो आपको आंसर के साथ साथ और भी दस क्वेश्चंस जानने को मिलेंगे जो कि आपके लिए ही अच्छे होंगे। So thank you so much guys for watching. PDF जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। ये जो पीडीएफ है वो आपके लिए है, आपका हक है, आपके आपका आपके रिवीजन के लिए है। So thank you so much for watching. आप हमसे जुड़ सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी माध्यम से, किसी भी तरह की ऑनलाइन क्वेरीज के लिए आप हमें हमारे ऑनलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। So feel free to call. Thank you so much. Stay tuned to Be Banker.